स्टुडेंट्स, गुड मॉर्निंग, मैं रितिका कस्दर, MKD Online Digital Class में आप सभी बच्चों का स्वागत करती हूँ, बच्चों, आज के इस वीडियो में मैं आपको Class 2 की हिंदी पढ़ाऊंगे, और हिंदी में हमारा चाप्टर है Part 2, तो Part 2 में हमारा नई सोच के बारे में पढ़ेंगे, किसके बारे में पढ़ेंगे, बच्चों, नई सोच, तो नई सोच किया है, यानि आज के जनरेसर की सोच किया है, इसके बारे में पढ़ेंगे, तो मैं आपको किताब पढ़ाने से पहले, किताब में जो कहानी दी हुई है उसके बारे में आपको बताती है तो कहानी हमारा ये है नई सोच में एक कवा को एक रोटी का टुकड़ा मिलता है कवा को एक रोटी का टुकड़ा मिलता है और वो लेकर पेड़े के डाल पर पैड़ कर खाता है तो उस रोटी के टुकड़े क को देखकर लोमड़ी सोचती है कि क्यों नहीं मैं रोटी पर टुक्रा कॉबे से ले लू हमारा चाप्टर है कि मैं इवर बुक दिखाना चाहूंगी बच्चों भी देख लीजिए नई सोच चप्टर का नाम है पाठ दो है और नई सोच है तो बच्चों मैं कहानी थोड़ा से बताती हूं उसको बुक के माधन से आपको बताओंगी तो इसमें जो कावे को एक रोटी का टुक्रा मिलता है कावा उस रोटी के टुक्रे को को देख कर लोमड़ी सोचती है कि मैं उस रोटी को टुक्रे को कावे से ले लू तो अब कावे के कि नई फिल्म का गाना सुना box जरूर यह पुराणी बात भिए उसे को रोटी का ठुकड़ा अपने प्रहूं में डबा लेता है और उसका उनकाम रहा शुरु करता है यह देख कर लोँबडी कुछ दिर वहाँ रहा कर क्यों होति उ सुक्साई होकर वहाँ से जाने लगती है क्योंकि रोटी का टुकड़ा उसको नहीं मिलता है उदास लोमडी को जाते देख कावा कहता है कि लोमडी मैं तुम मेरे पास दो रोटी का टुकड़ा है तुम एक टुकड़ा तुम ले लो और उसको खालो ये सुनकर लोमडी रुख जाती है और कावा एक टुकड़ा रोटी का उसको दे देता है दोनों खुशी से खा लेते हैं रोटी को टुकड़े को और अन्त में कावा बोलता है लुम्री से लुम्री बहान कल फिर आना मेरे गाना सुनने के लिए जरूर आओंगी भाया गाना सुने के लिए चलिए बच्चों हम बुक को पढ़ते हैं बुक हमारा है चलिए बच्चों बुक को देखते हैं तो चलिए बच्चों हम बुक को देखते हैं बुक में कहानी को पढ़ेंगे और बुक के माद हम से धीरे धीरे उस कहानी को डिपली में जानेंगे तो चाप्टर हमारा 2 है और चाप्टर का नाम है नई सोच क्या है चाप्टर काना नई सोच पार्ट से जुड़े कुछ उद्देश से है किसी की चुकनी चुपडी बातों में ना आने की प्रेणा यानि किसी की चुकनी चुपडी बातों में नहीं आना चाहिए यह हमारे पार्ट का उद्देश से है तो क्या है नैतिक मुल्य क्या है किसी की चालाकी को तुरंत भाब कर सही निर्ने लेना चाहिए तो चलिए बच्चों हम पढ़ते हैं नई सोच के बारे में यानि आज की सोच क्या है यह नई सोच है पहले की सोच में अलग है और आज की सोच में क्या अंतर है इस चीज़ को हम अब जानते हैं बच्चों अब हम कहानी को सुरू करते हैं कहानी हमारा है भूखी और चलाक लोमणी ने पेड की डाल पर बैठे कोवे की चोंच में रोटी का टुकड़ा देखा लोमणी कवे भाय भाय तुम बहुत सुरूला गाते हो जरा मुझे किसी नई फिल्म का गाना सुनाओना कवे से बोलता है लोमणी कि भाय तुम बहुत अच्छा गाना गाते हो बहुत सूरेला मिठा गाना गातु किसी नई फिल्म का गाना मुझे सुनाओना कौवा कुछ सोचते हैं वे खुद से अपने आप में वो क्या करता है सोचता है बोलते अच्छा फिर वही पुराना बहाना यानि फिर वही पुराना बहाना बना कर क्या होता है पुराने में जम अच्छा और फिर वही पुराना बहाना है पर इस बार तुम्हें रोटी का टुकड़ा चिकनी चुपड़ी बातों में फसा कर नहीं मिलेगा यानि मुझे चिकनी चुपड़ी बातों में फसा कर तुम रोटी का टुकड़ा मुझसे नहीं ले सकते हो रोटी का टुकड़ा डाली पर रख कर क्या करता है कावा रोटी का टुकड़ा डाली पर रख कर लोमणी बहन क्या कहा डाली पर उसने रोटी का टुकड़ा रख दिया और लोमणी से कहती है क्या कहा लोमणी बहन तुमने जरा एक बार फिर से कहो तो बहुत की छएक आपस के अधर भर फिर से स्लोह ना लोमडी अपने से और रोटीका टुकड़ा तो इसने डाली पर रखती है रोलोंडी में अपनी आपसे बात करती है यह यह तो रोटी का टुकड़ा क्या करता है डाली पी रख देता है उसको गुम्शुम देखकर उसको गुम्शुम देखकर कावा लोम्री की सुच में पड़े हुए देखकर गुम्शुम देखकर कावा बोलता है लोम्री बहन बताओ सुनोगी गाना कावा बोलता है लोम्री से लोम्री बहन बताओ सुनोगी गाना लोम्री जेपते हुए हाँ हाँ क्यों नहीं क्या हुआ मतला सरमिंदै लजित होने के साथ सथ बोलती हाँ हाँ क्यों नहीं सुन लोंगी गाना कावा तो सुनू कावा क्या करता है बोलता है तो सुनू गाती हूँ कावा काव काव भाई काव काव में गाता हूँ कावा बोलता है गाता है काव काव भाई काव काव में गाता हूँ नई सोच का सुन्दर गित सुनाता हूँ यानि काओं काओं भाई काओं काओं मैं गाता हूँ नई सोच का सुन्दरगीत सुनाता हूँ चिकनी चुपडी बातों में ना आता हूँ यानि बहकाने के में चिकनी चुपडी कात्वा बहकाने में नहीं आता हूँ चापडुसी से नहीं भडता हूँ तो चिकनी चुपडी बातों में नहीं आता हूं ऐसा करके कभी नहीं पस्ताता हूं यानि गल्ती महसुस करना पस्ताना करते होता है कोई गल्ती कर देते हैं हम लोग उसकर पस्ताते हैं कि यह गल्ती हम नहीं करते तो वही कव बता रहा है कि ऐसा करके मैं बाद में पस्तावा नहीं करता हूं किसी क चिकनी चुपड़ी बातों में नहीं आता हूं और ना ही बाद में इसके लिए पस्चता करना पढ़ता है हमको तो बच्चो यह हमारा पेज नंबर 21 है इसमें हमने इस कहान लोमडी और कौवे की कहानी को पढ़ा है अब हम सब्द पितारा पढ़ते हैं चोच यानि क्या हता ह चंतू चंतू चोच पक्षियों के मुग में पक्षियों के मुग का अगला नोकिला भाग जो निकला हुआ भाग होता है यानि यहां पे जो निकला हुआ भाग होता है वो क्या है चोच हुआ क्या हुआ इसका चोच यह वह सुरीला क्या हुआ हुआ सुरीला मधूर स्वर वाला सुरीला करत क्यों का चुब मधूर गीत गाता है वह सुरीला हो गया मधूर स्वर वाला यानि मीठा बुलने वाला टुकड़ा यानि भाग हिस्सा भाग और हिस्सा कौर भी बोलते हैं लेकिन भाग या हिस्सा जाने वाली या फिर चाप लूसी से भरी जेपते हुए सर्मिंदी गी या फिर लज़्ा के साथ स्रमिंदी या फिर लज़्ा के सांथ पस्ताना या फिर या न homeland गलती महसूस करना फिर सकताना स्मय हो finalement ये यह हमारे चाप्टर 2 की कहान नई सोच की कहानी का हमने कुछ भाग पढ़ा है पेज नमबर 20 और पेज नमबर 21 कहानी के साथ साथ आप सब्द पिटाड़ा भी याद किजेगा कहानी के साथ साथ बचो हम सब्द पिटाड़ा भी याद करेंगे और नेक्स वीडियो में हम अप को बताऊंगी तो बच्चों तब तक के लिए आप अपने घर में रहे सुरक्षित रहे